पाकिस्तान की वर्ल्ड कप स्क्वैड में सामिल हुआ दुनिया का सबसे खतरनाक गुगली मास्टर पाकिस्तान टीम को मिल गया रासीद खान और सेन वान से भी खतरनाक युआ गेंदबाज जी हाँ दोस्तों आखिरकार वंडे वर्ल्ड कप 2023 के लिए पाकिस्तान की टीम में सामिल हुआ है कौन सा सबसे खतरनाक गुगली मास्टर जो करता है रासीद खान और सेन वान से भी खतरनाक इनबाजी बताएंगे उस खतरनाक खिलारी का नम आपको इस वीडियो में आगे लेकिन इससे पहले आप भी हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फैन तो इस वीडियो विशुकप में अपना पहला ही मुकाबला निदलेंड के खिलाब खेले की और यह मुकाबला सुक्रवाट 6 अक्टूबर को खेला जाना है यानि अब वंडे वर्लकप के सुरू होने में ज्यादा दिनों का समय नहीं बचा है ऐसे में पाकिस्तान टीम वंडे विशुकप को खुब परिशान कर सकता है दरसल हम जिस खिलाडी के बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बलके युआ अबरार रहमद हैं आपको बता दे कि अबरार रहमद ने पाकिस्तान टीम के लिए अभी तक टेश डेब्यू तो किया है लेकिन वंडे में वो अभी तक डेब्यू नहीं जटके थे अबरार ने वंडे मैच में अभी तक डेब्यू नहीं किया है अबरार को पाकिसान की वर्लकप स्कुएड में सामिल किया जा रहा है अबरार रहमद को पाकिसान का मैजीशियन कहा जाता है अबरार के इस्पीन गेंदबाजी में कई सारे वेरियंट मौजूद है अबरार की गेंदबाजी को समझना किसी भी बल्लेबाज के लिए असार नहीं होता है अबरार एहमद की गेंदबाजी रासीद खान और सेन्वान की तरह बिलकुल अलगी है वे अच्छे-च्छे बल्लेबाजों को चकमा देने के काबलियत रखते हैं अबरार एहमद और इमाद वसीम की जोड़ी वर्लकप में सभी तीमों को चकना चूर भी कर सकती है ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि अबरार एहमद वंडे वर्लकप में टीम पाकिस्तान के लिए वंडे डेव्यू करते हैं या नहीं फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार